नमस्ते दोस्तों मैं सुमन सर्मा स्लागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल सुमन डेली व्लाग में आज के इस वीडियो में हम यह डिसकस करेंगी कि कैसे इड़वाइस में आटो नंबर सेटिंग की जाती है तो चलिए आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोग को ए वीडियो अप्लोड करूंगी इन पूचर उसकी नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप जाएंगे इन्वेंटरी इंफोर्मेशन में यहां से आप जाएंगे वाउचर टाइप में अब यहां से आप क्रियेट पर जाएंगे अब यहां पर आप वाउचर क्रियेट कर लेंगे यहां पर हम क्रियेट करेंगे सेल्स इन्वाइस अब यहां पर चु का दिखा रहा है आपको आटोमेटिक दिखा रहा है और टोमेटिक मैनुवल दिखा रहा है फिर मैनुवल आ रहा है फिर मल्टी यूजर और और टो आ रहा है नौन आ रहा है हमें आटोमेटिक करना है इसलिए हम आटोमेटिक सेलेक्ट करेंगे देर यहां पर आ रहा है यूज एडवांस कंफीगर इसको यस करना है कि इसके अंदर सारी डिटेल होने वाली है तो इसको यस करिए आप यहां पर देखिये starting number, starting number जो होता है, first से ही हम करेंगे invising start, इसलिए यहां पर first हम choose कर लेते हैं, फिर यहां पर आएगा weed of numerical part, तो यहाँ पर आप चूस करेंगे, वीड ओफ निमेरिकल पार्ट में आप चूस करेंगे, अगर आप 001 से कर रहे हैं, तो वहाँ पर 3 करेंगे, अगर आप 01 कर रहे हैं, तो वहाँ पर 2 चूस करेंगे, अगर आप 01 कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर 01 करेंगे, तो मैं यहाँ प प्रीफिल जीरो के साथ हो रहा है तो इसलिए यहां पर करेंगे आप यहां पर देखिए इस्टार्ट नमबर आ रहा है एप्लीकेबल फ्रॉम होगा फॉस्ट एप्लीकेबल फॉस्ट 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 होगा स्टार्टिंग नमबर यहां पर बन होगा और यहां पार्टीक जो है यहां पर जो इन्वाइस का जो प्रीफिल आपको करना है स्टार्टिंग आप जो भी लेना चाहते वो ले सकते में आप जी अस्टी ले रही हूं एन येर का 2020-2021 ले रही हूं अब सफिक्स डिटेल में आपको कुछ भी नहीं करना है यहां पर एप्लिकेबल फ्रॉम आपको सिर्फ डेट डाली है और एक्सेप्ट कर लेना है और रहे मैं आपको दिखाती हूं झापको क्लिक िंग रहा है और और लिए मो sono ओपन कर लेवर और उपन कर लेटिए हैं यहां पे 않았at ہां हमने जो सेलैक्ट करेंगेगे अब आप यहां पे देखिए GST 2021-01 आ रहा है जो हमने वहाँ पर create किया था जैसे हमें चाहिए format invoice का उसी type का इस type से आप भी create कर सकते हैं automatic invoice यह pick करेगा जब आप एक entry के बाद अगर second entry करेंगे तो second auto pick करेगा आपको इसमें manually डालने के ज़रुत नहीं है तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं I hope कि यह वीडियो आपके लिए helpful रही है अगर helpful रही है तो मेरे चैनल को like किचिए share किचिए and subscribe किचिए thank you